चलिए पढ़ने शुरू करते हैं। बिहार जनगणना 2011 को शुरू करते हैं, ठीक है। तो बिहार जनगणना जो 2011 हम पढ़ेंगे उसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि बिहार जातीय जनगणना हम पढ़ चुके हैं 2023 का, आप पढ़ेंगे बिहार जनगणना दो जो 2011 में हुआ था उसका पढ़ेंगे। तो इसमें ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, जनगणना 2011 की जगह पे 2021 हो गया है, तो 11 हमेशा पॉइंट करिएगा। अब इसमें हम क्या पढ़ेंगे 2011 में, बिहार की जनगणना 2011 में क्या पढ़ेंगे, पढ़ेंगे कि सर्वाधिक शहरी जो है जनसंख्या और न्यूनतम शहरी जनसंख्या, ये पढ़ेंगे, ठीक है। जिसमें पटना, भागलपुर, गया, बेगूसराय जिसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या, और सबसे कम शिवहर, अरवल, कैमूर और खगड़िया ऐसे क्षेत्र में जो कि न्यूनतम है। तो ये सारे पढ़ेंगे। दूसरा नोटिस कर लीजिए कि इसमें देखेंगे ग्रामीण जनसंख्या कितने हैं और दशकीय जो वृद्धि होता है, मतलब 10 साल में जो जनसंख्या वृद्धि हुए उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें हम पढ़ेंगे और इसी तरह का हम जो है अलग-अलग पार्ट में बांटेंगे, जैसे सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि कैसे हुआ, न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, ये सब हम पढ़ेंगे इस वीडियो में और आपका बिहार जीके का जो है क्लियर हो जाएगा। तो बिहार अगर जातीय जो 2023 नहीं देखे हैं वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और आराम आराम से बिहार जीके का जो है जनगणना जो स्पीडी का चलवा रहे हैं पब्लिकेशन का, वो पढ़ रहे हैं। तो पढ़ेंगे, आप सिर्फ सुनते जाइएगा। देखिए आ जाइए बिहार जनगणना। बिहार जनगणना में सबसे पहले सवाल बनता ही है कैसे कुल जनसंख्या बनेगा। अब देखिए जनसंख्या जो जनगणना जो 2011 है, यहाँ पे देखिए इक्कीस का जगह पे 11 होगा क्योंकि मिसप्रिंट हो गया है। तो जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार अगर बिहार की पूछेगा कुल जनसंख्या कितना है, तो हम जानते हैं कि one zero four zero nine nine four five two, ऐसे याद रखेंगे। नंबर से याद रखिएगा तो जल्दी याद होगा, ये ट्रिक अपना के रखिएगा। तो कैसे याद रखेंगे, one zero four zero nine nine four five two, ऐसे हिंदी में अगर बोले तो दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन याद हो गया। तो ये कुल जनसंख्या है बिहार का। अब इसी में हम बांटेंगे पुरुष का मतलब मेल का और फीमेल में मतलब महिला में। तो इसी में देखते हैं पुरुषों की संख्या अगर पूछा जाए तो सबसे पहले परसेंटेज को नोटिस कर लीजिए क्योंकि परसेंटेज से पूछता है, तो 52.14% बता दीजिएगा। अगर आपसे पूछेगा कि बताइए जनसंख्या बताइए भाई, तो आप बताइएगा five two two seven eight one five seven बता दीजिएगा। तो कैसे, अब मान लीजिए कि आपको अगर पुरुषों की जनसंख्या अगर याद करना है तो हम याद करेंगे कि five four two seven एट वन फाइव सेवन बोल देंगे तो क्या बताइएगा, चौवन सत्ताईस इक्यासी सत्तावन, याद रखेंगे पुरुषों की जनसंख्या है। और कि कब, तो जनगणना 2011 का। क्लियर। अब परसेंटेज में पूछेगा 52.14% होगा। अब चलते हैं महिलाओं की। महिलाओं की संख्या अगर बिहार में पूछे कितना है भाई, तो परसेंटेज अगर पूछेगा सबसे पहले तो याद रखिएगा 47.86% बता दीजिएगा, तो ये तो आप याद कर लेंगे। अब, अब महिलाओं की संख्या के आंकड़े अगर पूछेगा तो क्या बताइएगा, 4982, ठीक है, 1295, मतलब उनचास बेरासी बारह पंचानवे जो है क्या है, महिलाओं की जनसंख्या है। कहाँ भाई, तो बिहार में। देखिए इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, कुल जनसंख्या के जो संदर्भ में बोलते हैं तो आपसे पूछेगा कि जनगणना 2011 का जो जनसंख्या के संदर्भ में अगर पूछे तो बिहार देश में तीसरा स्थान पर है, ठीक है। कितने स्थान पे बिहार? तीसरे स्थान पे देश में, ठीक है, जनसंख्या के मामले में। यहाँ देश की कुल जनसंख्या का 8.60% जो है जनसंख्या निवास करती है। कहाँ? बिहार में। पढ़ रहे हैं किसको? बिहार जनगणना 2011, तो यहीं करेगा ना, सोच रहे हैं, ठीक है। आगे चलेंगे। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला जो है पटना है, आप अच्छे से जानते हैं। अ-, अगर इसकी जनसंख्या पूछे कितना है भाई, तो 5838, ठीक है, 5838465 है, मतलब अंठावन अड़तीस छियालीस पाँच है। कहाँ का भाई? पटना जिला का, बिहार के पटना जिला का, बिहार का राजधानी पटना में इतनी जनसंख्या है, ये आप जान के, और सर्वाधिक जनसंख्या में आता है। अब उसी तरह देखिए न्यूनतम जनसंख्या अगर पूछे बिहार में वाला जिला कौन सा है, तो शेखपुरा है। और शेखपुरा कितना है भाई जनसंख्या? तिरसठ तिरसठ बयालीस है, मतलब six three six three four two है, याद रखिएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, तो बस सुनिए, याद हो जाएगा। अब इसी में बांटा हुआ है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला, तो चलिए पढ़ते हैं। तो एक तरफ देखिए पटना जो है सर्वाधिक जनसंख्या में आता है, इसकी जनसंख्या तो आप पढ़ चुके हैं 58, 38, 46 और 5, याद रखिएगा इसकी जनसंख्या अंठावन अड़तीस छियालीस पाँच, याद रखिएगा। आपसे और पूछेगा पूर्वी चंपारण का जो है सर्वाधिक जनसंख्या है बिहार के जिला में, याद रखिएगा। तो पूर्वी चंपारण में कितना है? पचास निन्यानवे सैंतीस एक है, मतलब 50 99 37 1 है, याद रखिएगा। आपसे पूछेगा मुजफ्फरपुर में है भाई, तीसरे नंबर पे मुजफ्फरपुर में है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, याद रखिएगा। तो four eight zero one zero six two है, मतलब अड़तालीस जीरो एक zero six two, ऐसे याद रखेंगे मुजफ्फरपुर का जनसंख्या है। और चौथे नंबर पे है हमारा सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला हमारा बिहार का, वो है मधुबनी। कौन है? मधुबनी। और मधुबनी का कितना है? चौवालीस सत्तासी सैंतीस नौ है जनसंख्या, मतलब four four eight seven three seven nine है। गया का अगर आपसे पूछे तो गया का याद रखिएगा, गया जो है पांचवें नंबर पर आता है सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले में, और याद रखिएगा ये तैतालीस इक्यानवे इकतालीस आठ है, मतलब four three nine one four one eight जो है जनसंख्या है गया का, ये ध्यान रखिएगा, पांचवें स्थान पर आता है सर्वाधिक जनसंख्या में। अब आते हैं न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले की बात करते हैं तो न्यूनतम में सबसे पहले है शेखपुरा, जिसको तिरसठ तिरसठ बयालीस याद रखिएगा, मतलब six three six six three six three four two याद रखिएगा। तो किसका है जनसंख्या? तो ये है शेखपुरा का, जो कि न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला माना जाता है। उसके बाद आता है शिवहर, दूसरे स्थान पे न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले में अगर देखें तो शिवहर आएगा, और शिवहर में अगर पूछे तो sixty five sixty two forty six आएगा, मतलब पैंसठ बासठ छियालीस जो है जनसंख्या है शिवहर का। अगर पूछे अरवल की अगर बात करें तो अरवल का अगर आपसे पूछे तो तीसरे नंबर पे न्यूनतम जनसंख्या जिले में आता है, तो याद रखिएगा सत्तर जीरो आठ चार तीन होगा। अब देखिए न्यूनतम कहने का मतलब है कि सबसे कम आगे शेखपुरा का होगा, उसके बाद शिवहर का होगा, उसके बाद अरवल का होगा, और उसके बाद चौथे में है लखीसराय का। तो लखीसराय का है one triple zero nine one two याद रखिएगा। तो कैसे याद रखेंगे? One zero zero nine one two जो है जनसंख्या है लखीसराय का। पांचवें नंबर पे आता है न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला में जहानाबाद, जो कि आपसे पूछेगा कितना है भाई जहानाबाद का जनसंख्या, one one two five three one three. ये जनसंख्या है हमारे किसका, न्यूनतम जनसंख्या किसका है, तो ये है हमारा जहानाबाद का। ठीक है, क्लियर। तो न्यूनतम जनसंख्या में आपका जहानाबाद पांचवें नंबर पे आता है। अब ग्रामीण जनसंख्या की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? ग्रामीण जनसंख्या की बात करते हैं। तो ग्रामीण जनसंख्या की अगर बात करें हम लोग, ठीक है, किसकी? ग्रामीण मतलब गांव के क्षेत्र की बात करेंगे। तो ग्रामीण जनसंख्या की अगर पूछे तो ग्रामीण जनसंख्या जो, जो बिहार में 2011 की जनगणना हुआ था उसकी बात करते हैं, तो उसमें कुल जनसंख्या अगर पूछे ग्रामीण क्षेत्र में तो आप याद रखिएगा nine two three four one four six three है। कितना है? नाइन टू थ्री फोर याद रखिएगा वन फोर और सिक्स थ्री है, ये याद रखिएगा। ठीक है, बानवे चौंतीस इकतालीस चार सौ छत्तीस है। ठीक है, अगर प्रतिशत में पूछेगा तो कितना बताइएगा? एट एट सेवन वन प्रतिशत है, याद रखिएगा ग्रामीण का जो है प्रतिशत जनसंख्या है। अगर पूछे कि अब कुल जनसंख्या में ग्रामीण अगर पूछे तो ग्रामीण में जो पुरुष जनसंख्या है कितने हैं भाई, तो क्या बताइएगा? Four eight zero seven three eight five zero है। इसी में आप देख सकते हैं अड़तालीस जीरो सात अड़तीस पचास, याद रखिएगा ये पुरुषों की जनसंख्या है ग्रामीण में।
अगर आपसे पूछे महिला में, अगर पूछे महिलाओं की जनसंख्या पूछे ग्रामीण क्षेत्र में या ग्रामीण अगर जनसंख्या के मामले में पूछ रहा है तो, तो आप बताइएगा चौवालीस छब्बीस पचहत्तर छियासी है, मतलब four four two six seven five eight six है, याद रखेंगे। क्लियर, महिलाओं का हो गया। अब देखिए सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला अगर आपसे पूछेगा बिहार का तो पूर्वी चंपारण है। इसमें देखिएगा forty six ninety eight zero two eight है, ये जनसंख्या पूरा है पूर्वी चंपारण का, ठीक है। ये सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला माना जाता है पूर्वी चंपारण। जबकि न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला अगर पूछे तो शेखपुरा याद रखिएगा। तो ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला भी पूछे तो शेखपुरा ही याद रखिएगा, न्यूनतम जनसंख्या वाला भी है हमारा शेखपुरा ही, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कितना है, five two seven three four zero है, याद रखिएगा, ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला जो कि न्यूनतम माना जाता है, ठीक है, ये समझ गए। अब चलिए इसमें अब आते हैं सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला। तो आप पढ़ लिए थे पूर्वी चंपारण, ठीक है। अब देखिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला मतलब ग्रामीण क्षेत्र की बात हो रही है, और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला मतलब ग्रामीण क्षेत्र की बात हो रही है, ग्रामीण जनसंख्या की बात हो रही है। जो हम पढ़े कुल जनसंख्या वो सर्वाधिक जनसंख्या वाला में देखा जाए जिला में तो अलग है, जो कि अभी पटना उठना पड़े, लेकिन ये जो पढ़ रहे हैं वो ग्रामीण क्षेत्र की बात कर रहे हैं। किसकी? ग्रामीण क्षेत्र की बात हो रही है। तो ग्रामीण क्षेत्र में पूछ रहा है कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला, समझ रहे हैं। तो याद रखिए पूर्वी चंपारण जो है सबसे ज़्यादा है सर्वाधिक जनसंख्या वाला, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में पूछ रहा है ग्रामीण जनसंख्या के मामले में। तो कितना था, four six nine eight zero two eight है। अगर दूसरे नंबर पे पूछे क्या है भाई सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला जिसमें ग्रामीण जनसंख्या की बात करते हैं, तो मुजफ्फरपुर है। तीसरे नंबर पे है मधुबनी, चौथे नंबर पे समस्तीपुर, पांचवें नंबर पे गया। ये जो है गया है सर्वाधिक, जिसका अड़तीस जीरो जो है नौ आठ एक सात है। तो ये सब आप तो आराम से पढ़ सकते हैं। आप पढ़ते हैं न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला की बात करते हैं जो कि ग्रामीण जनसंख्या की बात में है, तो न्यूनतम में भी शेखपुरा है, शिवहर है, अर, अरवल है, लखीसराय और मुंगेर है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ग्रामीण जनसंख्या के मामले में पूछ रहा है, तो इतना ये तो पूछ, इतना याद करवाने की आवश्यकता नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछेगा। तो कैसे पूछेगा ये ध्यान रखिएगा। पूछेगा कि ग्रामीण जनसंख्या जो हुआ था बिहार में, जो जनगणना 2011 हुआ था, उसमें ग्रामीण जनसंख्या की बात करते हैं जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन कौन है, जो कि पांच बताइए। तो पहला बताइएगा पूर्वी चंपारण, दूसरे नंबर पे मुजफ्फरपुर, तीसरे पे मधुबनी, चौथे पे समस्तीपुर और पांचवें में गया आएगा। और उसी तरह पूछेगा कि न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला बताइए जो कि ग्रामीण जनसंख्या के मामले में, तो याद रखिएगा पहला शेखपुरा है, दूसरा शिवहर है, तीसरा अरवल है और चौथा लखीसराय है और पांचवा मुंगेर है, ये ज़रूर याद रखेंगे। अब आ जाइए शहरी जनसंख्या की बात करते हैं, तो शहरी जनसंख्या में कुल जनसंख्या अगर आपको पूछे तो याद रखिएगा ग्यारह दशमलव टू नाइन परसेंट है, ये शहरी का है, याद रखिएगा, जिसमें one one seven five eight zero one six है, ये ज़रूर ध्यान रखेंगे।
अब इसी कुल जनसंख्या में जो शहरी जनसंख्या जो पुरुषों का है शहर में वो पढ़ेंगे तो कितना है, six two zero four three zero seven है, याद रखिएगा, ठीक है। महिला जनसंख्या की बात करें तो ट्रिपल फाइव, ठीक है, triple five three seven zero nine है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो पाँच सौ पचपन सैंतीस जीरो नौ ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये शहरी जनसंख्या में महिलाओं का और पुरुषों का है, ये आप देख लीजिए, ठीक है। अब देखते हैं इसमें सर्वाधिक और न्यूनतम कौन सा है, और यही सवाल ज़्यादा पूछता है, ये नहीं पूछेगा, आंकड़े ज़्यादा नहीं पूछते, लेकिन ये ज़रूर पूछेगा। तो क्या पूछेगा, तो शहरी जनसंख्या आप पढ़ रहे हैं, शहरी जनसंख्या नोट कर लीजिए, और बिहार जनगणना 2011 जो आप हैं नोट कर लीजिए। और उसमें क्या है कि सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला जिला जो पटना है ये आप जानते हैं, जबकि न्यूनतम शहरी जनसंख्या वाला जिला शिवहर है, ये आप अच्छे से जानते हैं, अट्ठाईस एक एक छः है, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो आपसे पूछेगा कि शहरी जनसंख्या के मामले में अगर पूछे जाए तो हमारा जिला पटना सबसे ज़्यादा है, ये आप भी जानते हैं। और अगर पूछे कि न्यूनतम शहरी जनसंख्या वाला जिला में अगर पूछे तो शिवहर है, ये आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है। अब चलिए, अब इसमें एक तरफ बांटा हुआ है आंकड़ा, क्या बांटा हुआ है, आंकड़ा। एक सर्वाधिक शहरी जनसंख्या बांटा हुआ है, एक न्यूनतम जनसंख्या बांटा हुआ है, और जो कि हम पढ़ रहे हैं बिहार का जनगणना 2011 है कि नहीं। तो अब देखिए पटना को अगर बात करते हैं तो थोड़ी सी स्मॉल कर देता हूँ। तो इसमें देखिए पटना की बात करें तो पटना जिला जो है सबसे ज़्यादा है सर्वाधिक शहरी जनसंख्या में, जो कि आप देख रहे हैं आप क्या पच्चीस चौदह पाँच सौ नब्बे है। भागलपुर दूसरे नंबर पे है, चौथे नंबर पे गया है और पाँचवें नंबर पे बेगूसराय है। तो देखिए ग्रामीण में अगर पूछे सर्वाधिक जो ग्रामीण अगर जनसंख्या पूछ देता तो हम पाँचवें नंबर पे गया को ले जाते, लेकिन सर्वाधिक शहरी जनसंख्या के बारे में पूछ रहा है तो गया तीसरे नंबर पर आ गया है। सोचिए पटना पहला है, दूसरा भागलपुर है, तीसरा गया है और चौथा बेगूसराय है। ये ध्यान रखिएगा सर्वाधिक शहरी जनसंख्या में। अगर आपसे पूछे न्यूनतम शहरी जनसंख्या की बात करें तो शिवहर याद रखिए पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे अरवल है, तीसरे नंबर पे कैमूर है और चौथे नंबर पे खगड़िया है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ऐसे याद रख सकते हैं। तो शिवहर का याद रखिएगा अट्ठाईस एक एक छः है, क्योंकि यही और दोनों का अगर पूछेगा भी आंकड़ा तो यही दोनों का पूछेगा, दोनों का पूछेगा। अब देखिए दशकीय वृद्धि की बात करते हैं, दस साल वाले की वृद्धि की बात करते हैं, तो चलिए इसमें जो पॉइंट होगा वो पढ़ेंगे। तो देखिए दस वर्ष का कहने का मतलब है कि दस वर्ष बाद जो जनगणना होता है उसकी बात हो रही है। तो इसमें चलिए तो वर्ष 2001 से 11 के मध्य बिहार की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर याद रखिएगा पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत रही है। यह राष्ट्रीय औसत अगर आपसे पूछेगा तो सत्रह दशमलव सात प्रतिशत बताइएगा से लेकर करीब सात दशमलव सात प्रतिशत अधिक बढ़ा है। तो कितना बढ़ा है, सत्रह दशमलव सात से लेके करीब सात दशमलव सात प्रतिशत अधिक बढ़ा है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। सत्रह था और सात दशमलव सात बढ़ा है कि नहीं, क्योंकि टोटल कितना हो गया पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत हो गया। पढ़ लिए, बढ़ा कि नहीं, कितना बढ़ा तो सात दशमलव सात प्रतिशत, ऐसे याद रखिएगा।
ध्यातव्य, ध्यातव्य शब्द है, सोच रहे हैं, ध्यातव्य है कि बिहार की यह दशकीय जनसंख्या वृद्धि वर्ष जो है 1911 से 1921 में मध्य ऋणात्मक जो है कितना था, माइनस जीरो दशमलव नाइन सेवन प्रतिशत हो गई थी। उस समय कम था, सोच रहे हैं, उसी समय कम थी, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि वर्ष में अगर मध्य ऋण की बात करें तो minus zero point zero zero nine seven हो गई थी। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे आप छोड़ सकते हैं, इसमें कोई ऐसा सवाल इतना नहीं पूछेगा गहरा से, है ना, तो ये ध्यान रखेंगे। सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला अगर पूछे तो मधेपुरा है। तो सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि अगर पूछे आपसे तो मधेपुरा बताइएगा, और जबकि न्यूनतम दशकीय अगर जनसंख्या वृद्धि वाला जिला पूछे तो गोपालगंज बताइएगा, जो कि कितना है उन्नीस दशमलव जीरो दो प्रतिशत है। और अगर मधेपुरा जो है सर्वाधिक जनसंख्या जो दशकीय जनसंख्या जो है याद रखिएगा इकतीस दशमलव एक दो प्रतिशत है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये याद हो गया। अब इसमें भी आंकड़े में चलिए, पाँच पाँच जो है लिया गया है, पाँच पाँच जिला लिया गया है बिहार का, जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि अगर आपसे पूछेगा और न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर पूछेगा, जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर में मधेपुरा आता है, दूसरे नंबर पे किशनगंज आएगा, तीसरे नंबर पे अररिया आएगा और चौथे नंबर पे खगड़िया आएगा और पांचवें नंबर पे पूर्वी चंपारण आएगा। तो आप जान गए कि ये बिहार के पांच जिले जो हैं सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि है, जिसमें सबसे ज़्यादा है मधेपुरा का, ठीक है, क्लियर, जो कि इकतीस दशमलव इकतीस दशमलव एक दो प्रतिशत वृद्धि दर है। वृद्धि हुआ था, बढ़ा था, सोच रहे हैं, ये पूछ रहा है। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर अगर आपसे पूछे तो गोपालगंज का जो है यहाँ पे हट गया, गोपालगंज का पहले नंबर पे आता है, दूसरे नंबर पे अरवल का, तीसरे नंबर पे दरभंगा का और चौथे नंबर पे रोहतास का, पांचवें नंबर पे मुंगेर का आता है, ये ध्यान रखिएगा। तो जिसमें गोपालगंज का अगर वृद्धि दर पूछे तो उन्नीस दशमलव जीरो दो प्रतिशत है, ये जरूर ध्यान रखिएगा, याद रखेंगे। तो ये वृद्धि दर हो गया न्यूनतम का, तो आप जान गए। और भी आंकड़े आपको पीडीएफ के माध्यम से दे दिया जाएगा। आपसे पूछेगा जनसंख्या घनत्व पूछे, ठीक है, आप जनसंख्या घनत्व पढ़ रहे हैं, है ना, तो बिहार का जन घनत्व अगर पूछे तो ये कितना है, ग्यारह सौ छः है, मतलब वन वन जीरो छः है, ठीक है, जीरो सिक्स है। यह बहुराष्ट्रीय जन घनत्व से 724 अंक अधिक है। कितने हैं, 724 अंक अधिक है। यह देश का सर्वाधिक संघन बसा हुआ राज्य है। मतलब जन घनत्व के संघन मतलब घनत्व के मामले में हमारा जो है बिहार कुछ ज़्यादा ही सर्वाधिक है, ठीक है। आपसे पूछेगा इस संदर्भ में शिवहर जो है शीर्ष पर है, कितना है, 1880 स्तर पर है, जबकि कैमूर न्यूनतम स्तर पर है, कितना, 488 पे है, याद रखिएगा, ठीक है।
अब चलिए इसमें क्या पढ़ेंगे, सर्वाधिक जन घनत्व वाला जिला और सर्व न्यूनतम जन जो है घनत्व वाला जिला। तो सर्वाधिक जन घनत्व वाला जिला अगर आपसे पूछे तो शिवहर बताइएगा पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे पटना को बताइएगा, तीसरे नंबर पे दरभंगा को, चौथे नंबर पे वैशाली को और पांचवें नंबर पे बेगूसराय को। ठीक है, जिसमें 1880 याद रखिएगा इसका जनघनत्व, जो कि शिवहर का है, सबसे सर्वाधिक घनत्व वाला जिला माना जाता है। ठीक है, इस मामले में हमारा बिहार भी आगे है, है ना, घनत्व के मामले में, जनसंख्या घनत्व के मामले में याद रखिएगा। अब न्यूनतम के बारे अगर न्यूनतम पूछेगा बिहार का जिला के बारे में तो कैमूर से है, कैमूर या भभुआ एक ही होता है, दोनों का नाम है, कैमूर कहिए या भभुआ कहिए, ठीक है, जो कि 488 है, 488 है न्यूनतम जनसंख्या। दूसरे नंबर पे है जमुई और तीसरे नंबर पे है बांका, चौथे नंबर पे है पश्चिम चंपारण और पांचवें नंबर पे है हमारा रोहतास। तो ये हो गए आपके सर्वाधिक जन जन घनत्व वाले जिले और न्यूनतम घनत्व वाले जिले। तो ये आपसे ऐसे ही पूछेगा, अच्छा लगेगा तो बताइएगा, नहीं तो मैं इसे कंटिन्यू ना करके बंद कर दूंगा। और इसका mock test भी करवाना है मुझे, क्योंकि 1000 कुछ है, तो आप जब तक थोड़े मेन मेन पॉइंट नहीं पढ़ाऊंगा तब तक क्या फ़ायदा है ना। चलिएगा, लिंगानुपात की अगर बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, लिंगानुपात की बात करते हैं बिहार की। तो बिहार के लिंगानुपात की अगर बात करें तो याद रखिएगा वर्ष 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़े के अनुसार बिहार का लिंगानुपात जो है 918 है। यह राष्ट्रीय औसत लिंगानुपात अगर पूछे तो कितना कम है, तो 25 कम है, ये ध्यान रखिएगा। सोचिए 943 होना चाहिए था, जिससे हम अगर देखा जाए तो 918 है, 918 है, तो कितना कम है, 25 कम है ना। 943 में अगर 18 है तो 25 को इसमें ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, 943 होगा, जिसमें 25 कम है। तो याद रखिएगा कम है बिहार में लिंगा लिंगानुपात में अगर देखा जाए राष्ट्रीय औसत जो है उससे हमारा 25 कम है बिहार का लिंगानुपात। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जो है गोपालगंज है, जो कि 1021 है, जबकि न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला हमारा मुंगेर है, आठ सौ छि जो है छिहत्तर ही है। समझ गए। अब इसमें सवाल आपसे क्या पूछता है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला और न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला, ये जरूर पूछता है। तो देखिए सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले और न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले को हम पढ़ते हैं। तो पहला पढ़ेंगे गोपालगंज जो 1021 है, दूसरा पढ़ेंगे सिवान जो कि 988 है, और तीसरा है सारण जो कि 954 है, और आपका कितना है किशनगंज जो कि 950 है। तो ये सब जो है आपका सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है। तो आपसे ये सवाल जरूर पूछेगा कि गोपालगंज में जो है सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है, तो आप पूछेगा सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला बिहार का कौन सा है, तो आप बताइएगा गोपालगंज। अब इसी में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला पूछे तो सबसे अगर पूछे न्यूनतम में तो मुंगेर है, दूसरे में भागलपुर है, तीसरे में खगड़िया और चौथे में शिवहर है। ये जरूर ध्यान रखेंगे।
साक्षरता दर की अगर बात करते हैं, ठीक है, साक्षरता दर की अगर बात करें तो बताइए क्या होगा। तो जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार बिहार की साक्षरता दर इकसठ दशमलव अस्सी प्रतिशत है। इसमें पुरुषों की साक्षरता दर जो है इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है, जबकि महिलाओं की साक्षरता दर जो है इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत है। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक साक्षरता दर जो है किस किस जिले का है बिहार का, तो रोहतास का है, तिहत्तर दशमलव तीन सात प्रतिशत है, ये जरूर याद रखिएगा। अगर इसी में पूछेगा न्यूनतम साक्षरता दर किसका है, तो पूर्णिया का है, पूर्णिया का है, जो कि 51.08% है, ये ध्यान रखिएगा। आपसे और सवाल पूछेगा कि सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर कौन सा है, तो रोहतास का ही है, बिरासी दशमलव आठ आठ प्रतिशत है, ये ध्यान रखिएगा। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर अगर पूछे तो पूर्णिया का ही है पुरुष दर में, ठीक है, छप्पन दशमलव जीरो छः है। अगर पूछे सर्वाधिक महिला साक्षरता दर पूछे तो रोहतास का ही है, बासठ दशमलव नौ सात प्रतिशत है, याद रखिएगा। और न्यूनतम महिला साक्षरता दर तो सहरसा का है, पूर्णिया का नहीं है, सहरसा का है, महिलाओं के लिए सहरसा का है, इकतालीस दशमलव छः आठ प्रतिशत है, ये ध्यान रखिएगा महिलाओं का। सुन लिए। अब चलिए अब बात करते हैं तो राष्ट्रीय स्तर पर बिहार पुरुष महिला साक्षरता दोनों के संदर्भ में सबसे निचले पैदान पे है हमारा बिहार, याद रखिएगा, ठीक है। आपसे पूछेगा बिहार की महिला साक्षरता दर जो है 2011 में तैंतीस दशमलव पाँच सात थी, सोच रहे हैं पाँच सात थी, तो अभी भी कम ही है। तो अब इसमें पढ़ते हैं सर्वाधिक साक्षरता दर और न्यूनतम साक्षरता दर, तो जिसमें पांच हम फिर चुने हैं बिहार का जिला, जिसमें रोहतास पहला है, दूसरा पटना है, तीसरा भागलपुर है, चौथा मुंगेर है और पांचवा औरंगाबाद आता है। जिसमें रोहतास का सबसे ज़्यादा है तिहत्तर दशमलव तीन सात, पटना का दूसरे नंबर पर आता है सत्तर दशमलव छः आठ, और भागलपुर में अगर सर्वाधिक साक्षरता की बात करें सात जीरो मतलब सत्तर दशमलव चार सात, मुंगेर का सत्तर दशमलव चार सात चार छः और औरंगाबाद का सत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत है, याद रखिएगा। अगर न्यूनतम साक्षरता दर की अगर बात करते हैं तो इसमें पूर्णिया जो है आपका आता है न्यूनतम में, जिसमें 51.08% है। सीतामढ़ी की अगर बात करें तो इसमें 50.05% है। कटिहार है हमारा तीसरे नंबर पे जो कि 52.24% है, न्यूनतम साक्षरता का पढ़ रहा है, ठीक है, बिहार का जिला का। मधेपुरा है 52.25%, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद सहरसा आता है जो कि हमारा ये न्यूनतम में आता है 53.02% है। और याद रखिए महिला साक्षरता अगर पूछा जाए तो आपका कहाँ मिलेगा, सहरसा में ही मिलती है ज़्यादा, याद रखिएगा, है ना। न्यूनतम महिला साक्षरता कहाँ है, सहरसा में ही है, पढ़ लिए ना, समझ गए। न्यूनतम अगर महिला साक्षरता की बात करें तो कहाँ है, तो आपका सहरसा में, ये ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि कहिएगा सर गलत बोल दिया। सर्वाधिक अगर पूछे तो रोहतास में। चलिए आगे बढ़े।
देखिए शिशु जनसंख्या जीरो छः वर्ष, जीरो से छः वर्ष के बच्चे को कहते हैं शिशु जनसंख्या। अब शिशु जनसंख्या को लेंगे जीरो से छः वर्ष का, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल शिशु जनसंख्या कितना है, तो याद रखिएगा एक नौ एक तीन तीन नौ छः चार, मतलब उन्नीस तेरह उनचालीस चौंसठ है, याद रखिएगा। मतलब one nine one three three nine six four है। इसमें से बालकों की अगर जनसंख्या पूछा जाए तो आप याद रखिएगा nine eight eight seven two three nine है, याद रखिएगा अंठावन अंठानवे सत्तासी तेईस नौ है। जबकि बालिकाओं की अगर संख्या पूछा जाए तो याद रखिएगा nine two four six seven two five है, याद रखिएगा। तो बानवे छियालीस सात सौ पच्चीस है, याद रखिएगा। चलिए आगे पूछे, शिशु जनसंख्या के संदर्भ में सर्वाधिक जन, जो है जनसंख्या वाला जिला जो है पूर्वी चंपारण है, याद रखिएगा। कितना, one zero one eight two nine seven है, याद रखिएगा। जबकि न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला अगर पूछे शेखपुरा है, आप जानते हैं शिशु के मामले में पूछ रहा है, याद रखिएगा। ठीक है, तो कितना है one two one six four seven है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ये हो गया। अब शिशु लिंगानुपात की अगर बात करते हैं तो शिशु लिंगानुपात में बिहार का शिशु लिंगानुपात जो है 935 है, यह राष्ट्रीय शिशु लिंगानुपात के जो है 16 अधिक है। सोचिए शिशु लिंगानुपात में हमारा बिहार सबसे आगे है। सोचिए ऐसे राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो 919 है और जो कि 16 अधिक है, 35 है ना जी, अधिक है, हो गया। आपसे पूछेगा सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला जो है कौन है, किशनगंज है, जो कि 971 है, याद रखिएगा। जबकि न्यूनतम शिशु लिंगानुपात जिला पूछे वैशाली है, जो कि 904 है। ये सब पूछेगा, याद रखिएगा, उतना बड़ा आंकड़ा पूछे ना पूछे, ये आंकड़ा पूछेगा, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए अनुसूचित जाति की अगर बात करते हैं तो अनुसूचित जाति का बात करते हैं तो बिहार की जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़े के अनुसार बिहार में अनुसूचित जातियों की कुल जनसंख्या जो है कितना है, one six five six seven three two five है, मतलब सोलह छप्पन तिहत्तर पच्चीस जो है इसकी जनसंख्या है, अनुसूचित जातियों की जनसंख्या है। यह राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, पंद्रह दशमलव नौ प्रतिशत है। इसमें पुरुष और महिला बांटे गए हैं, जिसमें पुरुष का है छिया eight six zero six two five three है, मतलब eight six zero six two five three है पुरुष का, जबकि महिला का है सेवन नाइन सिक्स वन, ठीक है, six one zero seven two है महिला का। बस इतना ध्यान रखिएगा, अनुसूचित जाति में बांटा हुआ है। आप सबसे इंपॉर्टेंट कि ये इससे पूछे या ना पूछे, इससे पूछेगा क्या कि सर्वाधिक जनसंख्या कौन है अनुसूचित जाति का, कौन सा जिला है? तो गया जिला है, ठीक है। अगर न्यूनतम जनसंख्या पूछे आपसे तो शिवहर का है, कितना है? तो 96655 है। और गया का पूछेगा, अनुसूचित जाति में सर्वाधिक जनसंख्या पूछेगा तो गया का है, जिसमें आपसे पूछेगा 1334351 है, ये सर्वाधिक है। न्यूनतम है 96655 है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत में पूछे तो गया ही रहेगा, ये भी जान लीजिए। सर्वाधिक जनसंख्या हो या प्रतिशत में पूछे एक ही होगा, गया होगा। लेकिन न्यूनतम जनसंख्या प्रतिशत में अगर पूछेगा तो किशनगंज आगे रहेगा न्यूनतम में, और अगर न्यूनतम जनसंख्या में पूछेगा तो शिवहर होगा, और न्यूनतम जनसंख्या प्रतिशत में पूछेगा तो किशनगंज होगा। याद रखिएगा छः दशमलव छः नौ प्रतिशत होंगे। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अब अनुसूचित जनजाति की बात करते हैं, अनुसूचित जाति की बात की, अनुसूचित जनजाति की बात करते हैं तो जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़े के अनुसार बिहार में अनुसूचित जनजाति की कुल जनसंख्या कितना है? तो 1336573 है। यह राज्य की कुल जनसंख्या का मात्र 13% है। इसमें पुरुष, इसमें पुरुष की अगर बात करें और महिला की बात करें तो पुरुष का है 682516 है, याद रखिएगा, और 654057 महिला शामिल है। जिसमें पूछता है कि अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति के लिए सर्वाधिक जनसंख्या जो है पश्चिम चंपारण का है, 250046 है। अगर न्यूनतम पूछे अनुसूचित जनजाति का जनसंख्या कहाँ है, कौन सा जिला में, तो शिवहर में तीन सौ अठारह है, तीन सौ अठारह ही है। अगर आपसे पूछेगा कि सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत अगर पूछे अनुसूचित जनजाति का तो पश्चिम चंपारण में ही होगा, छः दशमलव तीन पाँच होंगे। और अगर पूछे न्यूनतम जनसंख्या प्रतिशत अगर आपसे पूछते किसका, अनुसूचित जनजाति का, तो औरंगाबाद, खगड़िया, समस्तीपुर तीनों में होगा और तीनों मिला के जीरो दशमलव चार प्रतिशत होंगे, याद रखिएगा तीनों में। ऐसे आप जोड़ सकते हैं, नहीं तो तीनों को एक में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो पूछेगा नहीं, बस इतना पूछेगा कम कहाँ है, ज़्यादा कहाँ है। अब धार्मिक जनगणना भी हुआ था 2011 के हिसाब से अगर देखें तो धार्मिक जनगणना में अगर देखा जाए तो धार्मिक जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार बिहार में हिंदू धर्म को मानने वाले व्यक्तियों की संख्या सर्वाधिक है। यह राज्य की कुल आबादी का 82.69% है। इसके अतिरिक्त प्रमुख धर्मों की जनसंख्या इस प्रकार है। तो चलिए बांट देते हैं, जिसमें परसेंटेज हम याद करेंगे क्योंकि परसेंटेज पूछता है। तो हिंदू का अगर पूछे तो 82.69, मुस्लिम का पूछे तो 160.87, ईसाई का पूछ दे तो 0.12, बौद्ध का पूछे तो 0.02। देखिएगा बिहार की जनगणना 2011 का रिपोर्ट है, ये ध्यान रखेंगे। सिख की बात करेंगे तो 0.02% और जैन की बात करेंगे तो 0.02 पॉइंट, अन्य है तो 0.1। इन, इन जिन्हों में जिन्होंने धर्म का उल्लेख नहीं किया है वो हैं 0.24%। बस इतना ध्यान रखिएगा। देखिए बिहार में सर्वप्रथम जनगणना जो है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ, जबकि नियमित जनगणना जो है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में आरंभ हुआ। अगर 2011 के जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या की आठ दशमलव छः जीरो प्रतिशत आबादी निवास करती है।
वहीं 2001 की जनगणना के हिसाब से यह दर जो है आठ दशमलव जीरो सात प्रतिशत थी। बिहार की जीवन प्रत्याशता औसत मतलब आयु पूछे तो 68.9 वर्ष है, ये पूछता है 68.9 वर्ष होता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया, खत्म हो गया, बिहार की जनगणना खत्म कर दिए और ये आपका खत्म हो गया। तो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा, इस तरह से सपोर्ट करिएगा तो मैं मेहनत के लिए तैयार हूँ।